social news 9। पुलिस के अनुसार क्रिकेटर भाई हार्दिक पांड्या और krunal pandya ने सौतेले भाई वैभव के साथ मिलकर 2021 में एक पॉलीमर बिजनेस फर्म की स्थापना की थी और वैभव को दैनिक कार्यों की देखभाल करनी थी। करीब 4.25 करोड़ रुपए की ठगी का शिकार हुए भारतीय क्रिकेटर भाई हार्दिक पांड्या और krunal pandya के सौतेले भाई वैभव पंड्या को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस विभाग की आर्थिक अपराध शाखा ईओडब्ल्यू के अनुसार पंड्या बंधुओं ने वैभव के साथ मिलकर 2021 में एक पॉलीमर बिजनेस फर्म की स्थापना की थी और वैभव को दैनिक कार्यों की देखभाल करनी थी। अधिकारियों ने कहा कि वैभव ने समझौते की शर्तों का उल्लंघन किया और दोनों भाइयों को अंधेरे में रखते हुए उसी व्यवसाय में किसी अन्य व्यक्ति के नाम पर अपनी स्वामित्व वाली फर्म स्थापित की। बाद में वैभव ने कथित तौर पर एलएलपी सीमित देयता भागीदारी फर्म से पैसा अपनी फर्म में भेज दिया। धीरे धीरे साझेदारी फर्म में मुनाफा कम हो गया। इसके अलावा अपने उचित हिस्से से अधिक वैभव ने कथित तौर पर दोनों भाइयों को बताए बिना एलएलपी फर्म में अपना लाभ प्रतिशत भी धोखाधड़ी से बढ़ा लिया। इसके लिए उन्होंने एलएलपी समझौते पर कथित तौर पर पंड्या बंधुओं के जाली हस्ताक्षर किए, ईओडब्ल्यू के एक अधिकारी ने कहा। अधिकारी ने कहा, जब mumbai indians के कप्तान और krunal pandya को इसका पता चला तो उनमें से एक ने वैभव का विरोध किया, जिसने उसे गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी। एक अधिकारी ने कहा, जांचकर्ताओं को अपराध में वैभव की सहायता करने में और लोगों के शामिल होने का संदेह है और मामले में उनकी भूमिका सुनिश्चित होने के बाद और गिरफ्तारियां होने की संभावना है। वैभव पर भारतीय दंड संहिता आईपीसी की अन्य धाराओं के अलावा धोखाधड़ी, आपराधिक विश्वासघात, जालसाजी, आपराधिक साजिश और आपराधिक धमकी का आरोप लगाया गया है। मुंबई पुलिस की ईओडब्ल्यू ने वैभव को 8 अप्रैल को गिरफ्तार किया और अदालत में पेश किया, जिसने उसे 12 अप्रैल तक पुलिस हिरासत में भेज दिया।